नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। अगर आप कक्षा टेंथ के छात्र हैं तो इस वीडियो को आपको अंत तक देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 के लिए कक्षा 10 गणित विषय का पेपर बताने वाला हूं। और ये पेपर आपके अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पेपर है। और इस पेपर में आपके जितने भी क्वेश्चंस दे रखे हैं ये सारे क्वेश्चन आपके महत्वपूर्ण हैं जो आपके 2021-22 अर्धवार्षिक परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो ये पेपर पूरा आपको अच्छे से तैयार करना है। और जो आपके पेपर है ये आपके 70 मार्क्स का आने वाला है, यानी पेपर है वो पूरे 70 नंबर का आने वाला है। तो 70 में से 70 नंबर अगर आपको बनाने हैं गणित में तो ये पूरा पेपर आपको अच्छे से देखना है, उसके बाद में अच्छे से आपको तैयार करना है। और अपनी जो नोटबुक में इन क्वेश्चंस को आप लिख भी सकते हैं। और ये पेपर आपके हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है, तो इस पेपर को आपको कंप्लीट पढ़ना है, उसके बाद अच्छे से आपको ये पेपर सॉल्व करना है। तो इस पेपर में क्वेश्चन नंबर वन आपको दिया गया है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेय द्वारा 55 और 210 का महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। यानी यूक्लिड विभाजन प्रमेय द्वारा 55 और 210 का आपको एचसीएफ निकालना है, महत्तम समापवर्तक आपको ज्ञात करना है। यानी find the greatest common factor of 55 and 210 by Euclid division equation. यानी जो यूक्लिड डिवीजन लेमा है उसके द्वारा आपको 55 और 210 का एचसीएफ ज्ञात करना है। और ये आपके चैप्टर नंबर वन है जो वास्तविक संख्या है, तो उससे क्वेश्चन आपके लिया गया है। उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन है आपके कि जो बिंदु आपको दे रखे हैं, बिंदु दो तीन और पाँच छः के बीच की आपको दूरी ज्ञात करनी है। यानी find the distance between the point two three and five six. तो दोनों पॉइंट हैं, इन दोनों पॉइंट के बीच की आपको डिस्टेंस निकालनी है, दूरी निकालनी है। और ये आपके चैप्टर नंबर जो सात है कोऑर्डिनेट जियोमेट्री यानी निर्देशांक ज्यामिति, तो उससे आपके क्वेश्चंस लिया गया है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर थ्री है आपके समांतर श्रेणी दो सात बारह का दसवां पद ज्ञात कीजिए। यानी एक समांतर श्रेणी है दो सात बारह और इसका आपको दसवां पद है वो फाइंड करना है। Find the tenth term of the AP two seven twelve. उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फाइव आपको दिया गया है कि किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग लिखिए। तो किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग कितना होता है, सभी बच्चों को इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। Write the sum of probabilities of all the initial events of an experiment. यानी किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग है वो आपको बताना है।
आठ चार सौ चार सौ चार सौ। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब आपका मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का सवाल हो, आपके हर क्वेश्चन हर डाउट का मिलेगा तुरंत सॉल्यूशन, वो भी सीधा आपके व्हाट्सअप पर। बस अपने फोन में डाउटनट का 8400400400 WhatsApp नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की photo खींचिए और उसे crop कीजिए और 5 second में उस क्वेश्चन का Video Solution आपको मिल जाएगा। क्लास 6 से 12 IIT-JEE, NEET, CBSE बोर्ड और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubt को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 6 आपको दिया गया है कि माध्य, माध्यक और बहुलक में, माध्य, माध्यक और बहुलक में आपको क्या लिखना है, संबंध लिखना है। यानी इन तीनों के बीच क्या रिलेशन होता है, क्या संबंध होता है, तो वो संबंध होता है वो आपको बताना है। और इस क्वेश्चन का आंसर भी आप सभी बच्चों को कमेंट में बताना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 7, द्विघाती सूत्र लिखिए। ये आपके चैप्टर नंबर जो 4 है, द्विघात समीकरण, तो जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो उस चैप्टर से आपके क्वेश्चन लिया गया है, जिसको हम श्रीधराचार्य सूत्र भी कहते हैं। तो द्विघाती जो सूत्र है वो आपको लिखना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 8 आपको दिया गया है कि रमेश ने 3 पेन और 2 रबर 11 रुपए में खरीदे, इस स्थिति को बीजगणितीय रूप में लिखिए। यानी ये जो कंडीशन दी गई है इसको आपको एल्जेब्रिक फॉर्म में लिखना है। तो आपको ये क्वेश्चन भी कमेंट बॉक्स में बताना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 9 आपको दिया गया है। Question number 9 very very important question है और ये हर बार आपके अर्धवार्षिक परीक्षा में पूछा जाता है। तो दो धनात्मक पूर्णांकों का एचसीएफ आपको 13 दे रखा है और एलसीएम है 182 यानी 182। यदि एक पूर्णांक 26 है तो दूसरा पूर्णांक आपको ज्ञात करना है। ये भी आपके चैप्टर नंबर 1 वास्तविक संख्या से लिया गया है। अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो उस क्वेश्चन को आप बता सकते हैं कमेंट में, उस क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दिया जाएगा। तो दो धनात्मक पूर्णांक है, उनका एचसीएफ है वो आपको 13 दे रखा है और एलसीएम है वो आपको 182 दे रखा है। यदि एक पूर्णांक आपके 26 है तो दूसरा पूर्णांक है वो आपको फाइंड करना है। यानी the HCF of two positive integers is 13 and LCM is 182। If one integer is 26 then find the second integer, यानी सेकंड इंटीजर है वो आपको फाइंड करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 10 है आपके, यदि पी ई बराबर 0.89 है तो ई नहीं की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी आपके 101% 2021 की अर्धवार्षिक परीक्षा में पूछा जाएगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 भी काफी बार आपके अर्धवार्षिक परीक्षा में पूछा जा चुका है और इस बार भी आपके 101% इस क्वेश्चन के आपके चांस है। तो इस क्वेश्चन को आपको अच्छे से तैयार करना है। आपको संख्या दे रखी है छह, बहत्तर और 120, इन तीनों संख्याओं का आपको अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा यानी प्राइम फैक्टरेशन मेथड द्वारा आपको एचसीएफ और एलसीएम दोनों आपको ज्ञात करने हैं। आपके पास तीन संख्याएं हैं, छह, बहत्तर और 120। इन तीनों संख्याओं का अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा आपको एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करना है, यानी find the HCF and LCM of the numbers 6, 72 and 120 by the prime factorisation method, यानी प्राइम फैक्टरेशन मेथड द्वारा इन तीनों संख्याओं का आपको एचसीएफ और एलसीएम बताना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 12 है आपके, अच्छी प्रकार से फेंटी गई बावन पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता यादृच्छिक निकाला जाता है तो इक्का नए आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। यानी अच्छी प्रकार से फेंटी गई बावन पत्तों की एक गड्डी है और उस गड्डी में से एक पत्ता यादृच्छिक निकाला जाता है, बिना देखे निकाला जाता है, तो इक्का नए आने की प्रायिकता आपको ज्ञात करनी है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड क्वेश्चन है आपके हाफ ईयरली एग्जाम के लिए बनाए गए हैं, तो इन क्वेश्चंस को आपको बहुत ही अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर तेरह है आपके, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों का योग और गुणनफल माइनस थ्री और फाइव है। यानी एक द्विघात बहुपद आपको ज्ञात करना है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स आपको फाइंड करना है जिसके शून्यकों का योग यानी जो सम ऑफ जीरोज और जो प्रोडक्ट है वो आपको यहाँ पर दे रखे हैं माइनस का थ्री और फाइव, आपको द्विघात बहुपद बताना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चौदह है आपके, निम्न रैखिक समीकरण को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। यानी आपको दो समीकरण ज्ञात है और इन दोनों समीकरण को आपको एक जो विधि है आपके प्रतिस्थापन विधि, तो इस विधि के द्वारा आपको हल करना है, यानी x और y की वैल्यू आपको ज्ञात करनी है। जहां समीकरण आपको दे रखे हैं x प्लस वाई बराबर चौदह और x माइनस वाई बराबर चार। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपको दिया गया है कि निम्न रैखिक समीकरण युग्मों को ग्राफ द्वारा हल कीजिए। और ग्राफ में जो समीकरण यहाँ पर लिए गए हैं ये समीकरण भी आपके इंपॉर्टेंट है, यानी इस ग्राफ में आपके नंबर भी चेंज नहीं हो सकते। ये क्वेश्चन आपके 101% आपके हाफ ईयरली एग्जाम में पूछा जाएगा। निम्न रैखिक समीकरण युग्मों को ग्राफ द्वारा हल कीजिए, तो निम्न रैखिक समीकरण युग्मों को आपको ग्राफ के द्वारा हल करना है। यहाँ पर समीकरण है x प्लस थ्री वाई बराबर सिक्स और टू एक्स माइनस थ्री वाई बराबर बारह। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सोलह है आपके कि एक रेलगाड़ी एक समान चाल से 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है, यदि यह चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटे अधिक होती तो वह उसी यात्रा में एक घंटा कम समय लेती। तो रेलगाड़ी की आपको चाल ज्ञात करनी है। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 17 जो आपके 101 प्रतिशत half yearly exam 2021 में मैथ्स के पेपर में पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 है आपके, उस एपी का इकतीसवां पद ज्ञात कीजिए जिसका ग्यारहवां पद 38 है और सोलहवां पद आपके कितना है 73। यानी एक एपी है उसका आपको इकतीसवां पद ज्ञात करना है जिसका ग्यारहवां पद आपको फाइंड है 38 और सोलहवां पद भी आपको दे रखा है 73। तो आपको कौन सा पद निकालना है, इकतीसवां पद निकालना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 18 जो निर्देशांक ज्यामिति का टॉप क्वेश्चन है और 101 प्रतिशत इस क्वेश्चन के आपके half yearly exam में चांस है। उस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष इसी क्रम में माइनस का फोर, माइनस का टू, माइनस का थ्री, माइनस का फाइव, थ्री माइनस टू और टू थ्री है। यानी आपको चार पॉइंट है, ए बी सी डी आप मान सकते हैं या पी क्यू आर एस भी मान सकते हैं। उसके बाद में ये आपके शीर्ष हैं, किसके शीर्ष है आपके चतुर्भुज के, और चतुर्भुज का आपको क्या फाइंड करना है, क्षेत्रफल। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 19 है आपके, यदि 15 कोट ए बराबर 8 है, यानी 15 कोट ए बराबर 8 है तो साइन ए और सेक ए के मान ज्ञात कीजिए। यह आपके त्रिकोणमिति जो ट्रिग्नोमेट्री वाला चैप्टर है, चैप्टर नंबर 8 है और 8.1 का क्वेश्चन है आपके, यदि 15 कोट ए बराबर 8 है तो साइन ए और सेक ए दोनों की आपको वैल्यू फाइंड करनी है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 20 जो प्रश्नावली आपके 8.4 में प्रश्न संख्या 5 में छठा क्वेश्चन है, यानी question six in question number five of exercise 8.4, जो आपके 8.4 है, जो 8.4 वाली जो प्रश्न माला है आपके, उसमें आपको जो पांचवा प्रश्न है और पांचवें में आपको छठा प्रश्न है वो अच्छे से तैयार कर लेना है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके अर्धवार्षिक परीक्षा 2021 में फंसने वाला है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 21 है आपके, 5.2 सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचिए और उसे तीन अनुपात दो में विभाजित कीजिए। यानी एक 5.2 सेंटीमीटर लंबा आपको एक रेखाखंड खींचना है और उसे आपको तीन रेशियो दो में आपको डिवाइड करना है, विभाजित करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 22 है आपके कल्पित माध्य और बहुलक से संबंधित प्रश्न, यानी आपको जो टेबल आती है, आपकी जो सारणी आती है जिसमें अक्स और एफ आपको फाइंड दिया हुआ होता है, जिसमें वर्ग अंतराल और बारंबारता, तो इस प्रकार की एक टेबल आएगी और उसमें आपको कल्पित माध्य और बहुलक ये आपको आने चाहिए दोनों, तो ये आपको दोनों सीखने हैं और अर्धवार्षिक में दोनों ही आपके पूछे जाएंगे। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 23 है आपके, दो पासों को एक साथ फेंकने पर अंकों का योग 9 और तेरह आने की आपको प्रायिकता ज्ञात करनी है। यदि दो पासे हैं और उनको एक साथ फेंकेंगे तो अंकों का योग नौ आए या तेरह आए तो दोनों दोनों की आपको जो प्रायिकता है वो आपको ज्ञात करनी है। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि कक्षा टेंथ से रिलेटेड कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो।